आज हम बात करने वाले हैं NRC 150 के बारे में। पूरा डिटेल से आपको बताएंगे किस तरीके से हमारा प्लाट लगा हुआ है। हमेशा हम, हम आपको उस वाले एंड से आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से हमारी वैरायटियाँ लगी हुई हैं। आज हम आपको इस वाले एंड से दिखाएंगे कि किस तरीके से परफॉर्मेंस है, ताकि आप सही तरीके से सही मिट्टी में सही वैरायटी का सिलेक्शन कर पाओ। अभी अगर NRC 150 को देखें तो हमारा जो प्लाट है इसमें मात्र 20 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से सीड रेट डला गया है, जो कि काफ़ी कम मात्रा में होता है। मेरे ख्याल से अगर आप किसी भी किसान को, फार्मर को अगर आप सजेशन दोगे कि आपको 30 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से डालना है तो कोई भी आपकी बात नहीं मानेगा। लेकिन यहाँ पर हमारा जो सीड रेट है ये मात्र 20 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से सीड रेट है, तो इसमें क्वालिटी सीड की बहुत शानदार मिलती है। जिस तरीके से आप सीड रेट 40 केजी 50 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से डालते हो, उसी तरीके से अगर हम 25 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से भी सीड रेट डालेंगे तो भी इसका परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल तगड़ा मिलेगा। अगर आपकी मिट्टी बहुत ज़्यादा हैवी है, जैसे ब्लैक सॉइल है, लेकिन उसमें पानी भराने की समस्या नहीं है, तो इसका बहुत शानदार आपको प्रोडक्शन मिलेगा। लेकिन आपकी अगर मिट्टी इस तरीके की है कि जहाँ पर ब्लैक सॉइल है और वाटर होल्डिंग कैपेसिटी थोड़ी सी ज़्यादा है, जहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा मात्रा में भराता है, तो वहाँ पर इसका इसकी जो हाइट है थोड़ी सी कम रह जाती है, क्योंकि सोयाबीन को थोड़ा सा मतलब ऐसा चाहिए कि जो मिट्टी है उसमें से पानी बाहर निकल जाए। तो ये हमारी ब्लैक सॉइल है, इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ एक सौ पचासी कंडीशन। वैसे तो मैं आपको दिखाता रहता हूँ। तो ये एक बेस्ट पौधा है जिसमें कि आप ब्रांचिंग देखोगे, फलियों की संख्या देखोगे। उसके साथ अगर देखें तो इसमें हाइट का किसी भी प्रकार से कोई भी इशू नहीं है। सभी प्रकार के जो पौधे हैं इसकी सफिशेंट हाइट रहती है, तो इसमें आपको हाइट के लिए कोई भी किसी भी तरीके से एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप देखोगे 20 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से या फिर 25 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से हम सीडेड डालते हैं तो लगभग आपको ऐसा लगेगा कि 25 दिन तक 35 दिन तक आप ये सोचोगे कि यार हमारा जो सीडेड है बहुत कम डल गया है, क्या इसका प्रोडक्शन मिल पाएगा, नहीं मिल पाएगा। लेकिन इसकी क्वालिटी बहुत शानदार बनती है। इसमें क्या होगा कि आपका जो सीड का साइज़ है बिल्कुल एक्स्ट्रा बोल्ड साइड में, आप बोल्ड जो साइज़ है उसमें आपको मिलेगा। उसके साथ में इसकी क्वालिटी बहुत शानदार मिलेगी। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ जहाँ पर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी थोड़ी सी ज़्यादा है। जैसे अगर हम यहाँ भी सेंटर में आएंगे तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर इस साइड से भी पूरा पानी आता है, यहाँ पर इस साइड से भी पूरा पानी आता है, यहाँ से बाहर निकल नहीं पाता क्योंकि इस साइड से थोड़ा सा हाइट मतलब उठी हुई है और इस साइड से भी हाइट थोड़ी सी उठी हुई है। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब कंटिन्यू बारिश होती है तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी भर के चलता है, भरा के चलता है, लेकिन समय के साथ फिर निकल जाता है। तो यहाँ पर कुछ मात्रा में पानी भराता है इस एरिया में। तो मैं यहाँ पर अगर आपको दिखाऊँ तो थोड़ा सा घास फूस अधिक मात्रा में आपको देखने को मिलेगा। उसके साथ अगर हाइट के कंडीशन देखें तो कुछ इस कंडीशन में भी आपको हाइट मिलेगी, कुछ इस कंडीशन में भी हाइट मिलेगी, क्योंकि सीडेड थोड़ा सा कम है। जहाँ पर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी थोड़ी सी ज़्यादा है वहाँ पर आपको सीडेड थोड़ा सा तेज़ डालना होगा, क्योंकि इसमें ब्रांचेस थोड़ी सी कम रहेंगी और हाइट का थोड़ा सा इशू बना रहेगा। तो ये कहानी रहेगी इसमें NRC 150 में। अभी अगर आप कंडीशन देखो तो अभी आगे मैं आपको 142 भी दिखाता हूँ। अभी जैसे जैसे हम यहाँ से आगे जाएंगे, उस एंड पे जाएंगे, तो वहाँ पर इसकी जो हाइट है डबल हो जाती है, जिस तरीके से मैंने आपको अभी इधर दिखाई है, इस कंडीशन में रहती है। तो अगर आपकी मिट्टी में वाटर होल्डिंग कैपेसिटी थोड़ी सी ज़्यादा है तो आप उसमें बेड बनाकर लगा सकते हैं, या फिर अगर बात करें तो आप जो बीवीएफ पद्धति है उस पद्धति से किसान को थोड़ा सा अपने सेटअप को चेंज करना होगा। बीवीएफ पद्धति में क्या होता है कि छः लाइन सात लाइन के बाद आपकी एक नाली बन जाती है, जिससे कि आपका जो पानी है उस नाली से खेत से बाहर हो जाता है। तो थोड़ी सी कंडीशन खेत खेत के हिसाब से किसान को चयन करना पड़ेगा कि किस तरीके से हमें किस पद्धति पर आना चाहिए। जहाँ पर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी थोड़ी सी ज़्यादा रहती है वहाँ पर घास की कोई कमी नहीं है, पर्याप्त मात्रा में है, बिल्कुल दूधी है, देखिए बिल्कुल पर्याप्त मात्रा में है। और थोड़े से जो रोग हैं उनकी मात्रा भी थोड़ी सी ज़्यादा लग जाती है, ये कंडीशन रहती है। जैसे जैसे हम यहाँ से इधर शिफ्ट होंगे तो यहाँ इसकी हाइट धीरे धीरे बढ़ती आपको दिखाई देगी। तो इधर आप इसकी जो हाइट है थोड़ी सी बढ़ती दिखाई देगी आपको कुछ इस कंडीशन में। तो मतलब एक प्रकार से अगर मिट्टी की कंडीशन देखें तो उस तरीके से हमारी जो वैरायटियाँ हैं बिल्कुल शानदार तरीके से लगी हुई हैं। अभी जैसे कि जैसे जैसे इधर बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे सोयाबीन की जो हाइट है ये बढ़ती जाएगी। जैसे मैंने आपको अभी उधर दिखाया, तो इधर देखिए अभी पौधे की हाइट बढ़ चुकी है इधर। उधर अगर आप देखोगे तो पौधे की जो हाइट है बीच सेंटर में थोड़ी सी कम थी। इसलिए जब भी हम आते हैं तो रोड के जस्ट साइड से प्लाट थोड़ा सा फीका लगता है। लेकिन जैसे ही हम इधर ऊपर जाते हैं जहाँ पर थोड़ी सी हल्की मिट्टी आती है, जहाँ पर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी थोड़ी सी मतलब कम मात्रा है, जैसे जैसे इधर बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे आपको प्लाट की कंडीशन जो है वो सुधार आपको दिखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जब कंटिन्यू बहुत तेज़ बारिश होती है तो यहाँ तक मतलब इस कंडीशन में यहाँ तक पूरा पानी भर जाता है यहाँ पर सेंटर में, जिस वजह से वहाँ आपको थोड़ा सा डीप में सोयाबीन बैठी हुई दिखेगी। जैसे जैसे हम इधर बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे इसकी क्वालिटी आपको सुधार मिलेगा, हाइट आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी और फलियों की संख्या भी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। अभी अगर कंडीशन के बारे में बात करें तो जो छः हज़ार वाला मुद्दा चल रहा है, क्योंकि किसान प्रोडक्शन तो ले लेगा लेकिन किसान के साथ यही कंडीशन है, एक तो प्रोडक्शन लेना, दूसरा कि रेट लेना। तो किसान हमेशा परेशान रहता है छः हज़ार के रेट के चक्कर में कि सोयाबीन का जो रेट है वो शानदार तरीके से मिल जाए, क्योंकि इसमें लागत उस तरीके की लगती है। और किसान क्या है कि अभी फ़िलहाल में देखें तो कुछ ज्ञापन वगैरह सौंप रहा है और बहुत अच्छी तरीके से अभी तो बढ़िया तरीके से कार्रवाई चल रही है। और मेरा ऐसा मानना है कि जैसे अभी अगर हमारा जो काम चल रहा है, जैसे सोयाबीन बहुत शानदार तरीके से लगी हुई है, तो अभी क्या है कि देखें तो हमारे प्लाट को लगभग 78 डेज़ हो चुके हैं, तो लगभग 80 दिनों तक किसानों की जो सोयाबीन की वैरायटियाँ ये लगभग हो चुकी हैं। तो अभी कोई ज़्यादा विशेष समय है नहीं, लगभग देखें तो 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन अभी किसान थोड़ा सा फ्री है। तो जो आपको 8-10 दिन मिलते हैं, वैसे तो लगभग मेरे ख्याल से सभी किसानों ने इस तरीके का काम कर चुके हैं। जैसे अगर देखा जाए तो किसान ने यूरिया अपने स्टॉक कर लिया है, डीएपी अपना स्टॉक कर लिया है। अगर आपने अभी तक स्टॉक नहीं किया है तो आप स्टॉक करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि अभी आपको ना तो ज़्यादा वेयर हाउस में भीड़ मिलेगी और आसानी से आपको जो यूरिया है, डीएपी है, जो फर्टिलाइज़र है, पोटास है, सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। उसके साथ में आप वैरायटी पे थोड़ा सा जाएँ, जैसे कि अभी अगर देखें तो गेहूं का सिलेक्शन करें कि हमें कौन सा गेहूं लेना चाहिए, उस तरीके से आपको थोड़ा सा ढूंढना चाहिए कि यार हमें कौन सी वैरायटी लगाना चाहिए, उस पर थोड़ा सा आप ध्यान दें। उसके अलावा जैसे अगर हमें चना लगाना है तो चना में हम कौन सी वैरायटी पे जाएँ, उस पर थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए, ताकि आपको सही तरीके से आप सजेशन ले पाएँ। और क्योंकि जो ये ये जो समय है, जैसे दस दिन पंद्रह दिन का जो समय है जिसमें कि किसान अभी थोड़ा सा फ्री है, तो उसमें अपने जो बाकी काम है उनको थोड़ा सा रिकवर कर ले, अपने जो काम है मेरे ख्याल से सभी कंप्लीट कर ले, क्योंकि जितने भी एक्टिव फार्मर हैं सभी ने अपना यूरिया का, डीएपी का स्टॉक कर चुके हैं। उसके साथ गेहूं की जो वेराइटियाँ लेनी है, जो चने की वेराइटियाँ लेनी है, सभी का स्टॉक कर चुके हैं। तो आने वाला जो समय है उसमें जैसे ही किसान अपना काम करना स्टार्ट करेगा, जैसे सोयाबीन कटेगी फिर उसको निकलाएगा, खेत बनाएगा, तो उसके बाद किसान को उतना ज़्यादा समय मिल नहीं पाता है, क्योंकि फिर उसके बाद फिर किसान बहुत ज़्यादा समय अपना जो है पूरा खेत में लगा देगा। और उसके साथ में इस बार हमारी एक और कठिनाई है कि हमें जो छः हज़ार का रेट है उसको लेकर भी किसानों को थोड़ा सा एक्टिव होना पड़ेगा। तो अपना जो समय है, जो सोयाबीन को छः हज़ार हमें रेट करवाना है, उसमें भी किसान को थोड़ा सा अपना समय देना पड़ेगा। इसलिए जो अपने अभी ज़रूरी काम है मेरे ख्याल से पूरे कंप्लीट कर लेना चाहिए किसान को, जैसे कि वैरायटी के बारे में सिलेक्शन करना, उसके साथ में खाद का काम करना। अभी क्या है कि हमारे जो कुछ वीडियोस थे उसमें हम प्लाट से आपको नहीं दिखा पा रहे थे। उसका मेन कारण ये था कि हम अभी थोड़ा सा बाहर थे और हम भी यही इसी कंडीशन में या फिर इसी तरीके से हम किसानों की मदद करने के लिए हम थोड़ा सा जुड़ गए थे कि जो गेहूं की जो चने की वैरायटियाँ हैं उनको थोड़ा सा कवर करें, ताकि समय पे किसानों को सही तरीके से सजेशन मिल पाए। जैसे कि अभी हमने एक दिल्ली गए थे तो दिल्ली आई ए आर वहाँ पर जाकर दिल्ली में एच डी तैंतीस पचासी के बारे में पूरा डिटेल में लिया है। अभी आपको आने वाले समय में एच आई सोलह पचास के बारे में भी पूरा डिटेल से हम डिटेल से आपको दिखाएंगे कि कौन सी वैरायटी और एच आई सोलह पचास गेहूँ किस तरीके से परफॉर्म करता है, किस तरीके से इसको डेवलप किया गया है। अभी गेहूं और चने के लिए आपको कौन सी वैरायटी सिलेक्शन करना चाहिए, इस पर आप थोड़ा सा ध्यान दें। उसके साथ अगर हम देखें यहाँ से इधर अगर आप देखोगे तो एक सौ पचास है, यहाँ से इधर अगर आप देखोगे तो एक सौ बयालीस है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था जब वीडियो स्टार्ट हुआ था और हमारा प्लाट जब लगना स्टार्ट हुआ था, तब भी हमने आपको बताया था कि एक सौ पचास और एक सौ बयालीस में आप अगर देखोगे तो हाइट का कोई इशू नहीं रहेगा, क्योंकि स्टार्टिंग डेज में आपको ऐसा लगता है कि यार एक सौ बयालीस बहुत ज़्यादा स्लो चलती है, लेकिन बाद में पूरा रिकवर कर लेती है, अपनी हाइट को प्रॉपर तरीके से रिकवर कर लेती है। और अगर हम इस वैरायटी को थोड़ा सा अगर थोड़ा सा डिस्टेंस में लगाएं, तो मैंने आपको बोला था कि इसमें बहुत ज़्यादा ब्रांचेस भी होती हैं। तो ये देखिए, ये है एक सौ बयालीस जिसमें कि आपको ब्रांचेस देखने को मिलेगी और इसकी जो फलियाँ आपको दो दाने तीन दाने दो दाने तीन दाने की कंडीशन में मिलेंगी। और same to same semi determinate variety है, बैंगनी फूल आते हैं इसमें। और NRC 150 के लगभग सेम टू सेम तरीके से ये वैरायटी चलती है। इसका शुद्ध सीड अपने को मिला था जिसको कि अपन ने कुछ इतनी मात्रा में लगाया है। अब थोड़ा सा आपको डार्कनेस इसमें थोड़ी सी ज़्यादा दिखेगी और इसमें थोड़ा सा डार्कनेस 150 में थोड़ी सी कम दिखेगी। वैसे में अगर देखा जाए तो one of the favourite variety अपनी 150 है, लेकिन अगर आप लगाना ही चाह रहे हैं और अगर आपकी जो मिट्टी है थोड़ा सा हल्की मात्रा में है, जहाँ पर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी थोड़ी सी कम है, तो उस क्षेत्र में आप मेरे ख्याल से 142 भी लगा सकते हैं। आपको 142 के प्लाट अगर मैं विजिट कराऊँ, थोड़े से कुछ और प्लाट मैं आपको विजिट कराऊंगा जिसमें कि आप देखोगे कि 142 का परफॉर्मेंस किस तरीके से है। थोड़ा सा सीड साइज़ अगर देखें तो 142 का जो सीड साइज़ है थोड़ा सा छोटा है, लेकिन 150 का थोड़ा सा सीड साइज़ बोल्ड है। अभी अगर देखें तो जिन किसानों ने प्राक्सर का यूज़ नहीं किया है, जैसे कुछ जो फार्मर थे जिन्होंने बहुत ज़्यादा सजेस्ट अपन ने किया भी था कि ये प्राक्सर का इस्तेमाल करें आप, तो आप थोड़ा सा देखें कि प्राक्सर जहां आपका डला हुआ है, जहां पर आपने प्राक्सर नहीं डाला, जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि आपको थोड़ा सा जो एरिया उसको छोड़ना चाहिए ताकि आपको बाद में पता चल सके कि यार प्राक्सर का रिजल्ट किस तरीके का है। तो जैसे जैसे मैंने आपको अभी बोला कि जैसे जैसे हम उस वाले इस वाले प्लाट में जैसे जैसे हम इधर की ओर आते हैं तो यहाँ पर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी थोड़ी सी कम हो जाती है और जैसे जैसे ऊपर आते हैं वहाँ पर वैरायटी की जो वैरायटी में जो सुधार है ये बढ़ता जाता है। तो थोड़ा सा ये भी डिपेंड करता है कि हम मिट्टी किस तरीके की सजेस्ट कर रहे हैं, किस तरीके की मिट्टी में हम वैरायटी को लगा रहे हैं। अभी इस वर्ष अगर देखें तो जो नई वैरायटियाँ हैं उनमें किसान अगर डेवलप ना हो या मतलब किसान नई वैरायटी की ओर शिफ्ट ना हो तो ही बेहतर है, क्योंकि इस वर्ष आपको दिखेगा कि हर एक वैरायटी, कोई सी भी वैरायटी आप देख लो, 150 देख लो, 142 देख लो, 23.3 देख लो, 23.9 देख लो, 24.33 देख लो, दुनिया भर की जितनी भी वैरायटियाँ अभी चल रही है मार्केट में लगभग सभी का परफॉर्मेंस बहुत तगड़ा है। सभी वैरायटियाँ बहुत शानदार तरीके से लगी हुई हैं। सभी वैरायटी में अगर आप देखोगे तो हाइट का किसी में भी इशू नहीं है, किसी में भी कोई समस्या विशेषकर किसी भी वैरायटी में कोई ज़्यादा उतनी विशेष समस्या नहीं है। सभी का प्रोडक्शन इस वर्ष बहुत शानदार रहेगा। किसी में अगर जैसे फंगल डिसीज़ आपने कंट्रोल नहीं किया है तो हो सकता है कि कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, लेकिन जहाँ पर फंगल डिसीज़ बहुत अच्छी तरीके से कंट्रोल हुआ है वहाँ पर आपको किसी भी तरीके की कोई भी समस्या देखने को नहीं मिलेगी। और सीधा सा एक प्रैक्टिकल भी है कि हमने जहाँ सीड रेट कम रख करके हमने जहाँ वैरायटियाँ लगाई है वहाँ आप देख सकते हैं कि प्लाट पूरा भर चुका है। और अगर देखें तो पौधे बिल्कुल इस तरीके से बने हुए हैं। ये 142 है और इसमें अगर आप पौधा देखोगे तो बिल्कुल इस तरीके से बना हुआ है। इसमें फलियों की संख्या अगर आप देखोगे तो पत्तों से ज़्यादा कंडीशन में है। ये देखिए, यह है 142। तो 142 भी बहुत शानदार तरीके से परफॉर्मेंस दे रही है, लेकिन इसका जो भी प्रोडक्शन निकलेगा खैर हम उसके बारे में आपको बताएंगे। वैसे तो किसान अगर नई वैरायटी पे जा रहा है तो थोड़ी बहुत वैरायटी को ट्रायल करके देखिए, उसके बाद फिर देखिए कि हाँ वैरायटी किस तरीके से परफॉर्म कर रही है हमारे प्लाट में। अगर प्लाट में सही तरीके से परफॉर्म कर रही है तो अपने प्लाट में लार्ज स्केल पर लेकर जाएँ। और अभी अगर हम देखें तो जो सोयाबीन का जो रेट है उसको लेकर बहुत ज़्यादा थोड़ी सी चल रही हैं चर्चाएँ। तो मेरा ऐसा मानना है कि किसान को अगर आप कुछ चर्चाएं नहीं कर सकते, आप अगर कुछ नहीं बोल सकते, तो जो व्यक्ति बोल रहे हैं उनका साथ ज़रूर दें और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे ख्याल से थोड़ा सा सपोर्ट करें फार्मर को, क्योंकि अभी अगर देखें तो कंडीशन थोड़ी सी क्रिटिकल है। क्योंकि किसान मेरे ख्याल से अगर देखें तो कुछ बहुत ज़्यादा फैक्ट हैं ऐसे, जैसे हम ऑयल का रेट देखें तो 2010 में अगर आप 1200-1300 था, 2014 में 1200, 1300, 1400 रुपये था। और आज की कंडीशन अगर देखें रेट उस समय भी यही लगभग चार हज़ार इकतालीस सौ रुपये रेट था और ऑयल का रेट था लगभग मेरे ख्याल से बयालीस सौ या सॉरी सोलह लीटर जो कंटेनर आता है, सोलह लीटर जो बकेट आता है उसका रेट था लगभग बारह सौ रुपये, तेरह सौ रुपये, चौदह सौ रुपये, इससे ज़्यादा नहीं था। जैसे ही रेट बढ़ा, सोयाबीन का थोड़ा सा रेट बढ़ा तो लगभग इक्कीस सौ रुपये, बाईस सौ रुपये, छब्बीस सौ रुपये तक ऑयल का रेट चला गया था। लेकिन जैसे रेट थोड़ा सा डाउन हुआ तो फिर रेट आ गया सत्रह सौ, अठारह सौ रुपये। मतलब जब सोयाबीन का रेट इकतालीस सौ रुपये है तो मेरे ख्याल से ऑयल का जो रेट है वो भी लगभग बारह सौ रुपये या फिर तेरह सौ रुपये प्रति सोलह लीटर के हिसाब से होना चाहिए। लेकिन अभी मार्केट में जो रेट है सत्रह सौ रुपये है, अठारह सौ रुपये है। तो ऑयल का रेट अगर कम हुआ है, अगर सोयाबीन का रेट है तो मेरे ख्याल से ऑयल का रेट भी कम होना चाहिए। तो ऑयल का रेट तो सफिशेंट वही है। तो किसान का मेरे ख्याल से अगर देखें तो ऑलरेडी सिर्फ़ और सिर्फ किसान का ही नुकसान है, बाकी सारी चीज़ों के रेट बढ़े हैं। तो इसको लेकर जो व्यक्ति आपके लिए लड़ रहे हैं, मेरे ख्याल से आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको समय निकाल के सिर्फ उनके पीछे जाकर खड़ना है। अगर आप कुछ नहीं बोल सकते तो बिल्कुल मत बोलिए, लेकिन आपको उनके पीछे जाकर सिर्फ खड़ा होना है। तो आप थोड़ा सा ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें जो व्यक्ति आपके लिए लड़ाइयाँ कर रहे हैं उनके लिए। बाकी इस कंटेंट पे हम थोड़ा सा डिटेल में बाद में बात करेंगे। अभी अगर हम देखें तो ये एक सिंगल पौधा है मात्र 142 का, जिसे मैंने आपको बताया था कि इसमें लगभग इस वैरायटी में बाईस ब्रांचेस निकालने की कैपेबिलिटी है। अगर आप देखें तो ये एक सिंगल पौधा है, इसमें अगर ब्रांचेस देखें तो एक दो तीन चार पाँच छः छः सात ब्रांचेस हैं इसमें, और कुछ इस तरीके से ये पौधा लगा हुआ है 142 का। तो जितना सीड रेट कम रहेगा उतना सही तरीके से आपको प्रोडक्शन मिलेगा, डिसीज़ की प्रॉब्लम बहुत कम मिलेगी, फंगल डिसीज़ बहुत कम मात्रा में लगेगा, बाकी प्रोडक्शन आपको लाजवाब मिलेगा। तो कुछ इस तरीके से खैर वैरायटियाँ लगी हुई हैं। इस वर्ष तो आपको सभी वैरायटियाँ बिल्कुल शानदार दिखेंगी। तो थोड़ा सा क्या है कि जो वैरायटियाँ आप चेंज करने वाले हैं उसमें थोड़ा सा ये ध्यान ज़रूर दें कि हमें कौन सी वैरायटी को कितनी मात्रा में लगाना चाहिए, क्योंकि इस वर्ष वैरायटियाँ सभी का परफॉर्मेंस बहुत तगड़ा है।